दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, भाद्रपद मास के पूर्णिमा से श्राद्ध पक्ष शुरू होकर आश्विन मास के अमावस्या पर समाप्त होते हैं। इस बार श्राद्ध पक्ष 29 september से 14 अक्टूबर तक रहेंगे। ये दिन पितरों को समर्पित होते हैं। श्राद्ध पक्ष को पितृपक्ष, कनागत, श्राद्ध आदि नामों से भी जाना जाता है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट होता है, पितृपक्ष ये पितरों का पक्ष है, यानी कि ये पितरों को समर्पित दिन होता है। इन दिनों में पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान किए जाते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष के दौरान पूर्वजों का तर्पण श्राद्ध नहीं करने से पितृदोष लगता है। पितृपक्ष पितरों को प्रसन्न करने और उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही खास दिन माने जाते हैं। माना जाता है पितृपक्ष के दौरान श्रद्धा पूर्वक अपने पितरों को कुछ अर्पित किया जाए तो उससे पितृ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपनी कृपा बरसाते हैं। हिंदू धर्म में पितृगणों को देवतुल्य माना गया है। शास्त्रों के अनुसार जिन पर पितरों की कृपा होती है तो उन्हें सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद भी मिलता है। पितृपक्ष पितरों को समर्पित होते हैं, इसीलिए इस दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य न करें। पितृपक्ष के दौरान पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्रीमद् भगवत गीता का पाठ अवश्य करें। दोस्तों, पितृपक्ष यानी कि श्राद्ध पक्ष, जिसे कनागत भी कहा जाता है, ये वो समय होता है जब हमारे पूर्वज धरती पर होते हैं और हम श्राद्ध कर्म करके उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। हिंदू धर्म में मृत्यु के बाद श्राद्ध करना बेहद जरूरी माना जाता है। मान्यता है कि अगर अपने पूर्वजों का तिथि पूर्ण श्राद्ध और तर्पण नहीं किया जाए तो उन्हें इस लोक से मुक्ति नहीं मिलती और वे संसार में ही भटकते रहते हैं। दोस्तों, ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार देवताओं को प्रसन्न करने से पहले मनुष्य को अपने पितरों यानी कि पूर्वजों को प्रसन्न करना चाहिए। पितृदोष सबसे जटिल कुंडली दोषों में से एक है। पितरों की शांति के लिए हर वर्ष भाद्रपद मास की शुक्ल पूर्णिमा से आश्विन मास की अमावस्या तक पितृपक्ष श्राद्ध होते हैं। इस दौरान कुछ समय के लिए यमराज पितरों को आजाद कर देते हैं ताकि वे अपने परिजनों से श्राद्ध ग्रहण कर सकें। माना जाता है कि जिस घर के पितृ अपने परिवार के लोगों से खुश रहते हैं, उस घर के लोगों को देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार जिन लोगों के पितृ उनसे प्रसन्न नहीं होते हैं तो उन्हें पितृदोष का श्राप मिलता है। माना जाता है कि जिस घर में पितृदोष का श्राप लगता है तो वो परिवार कभी भी सुखी नहीं रहता और न ही वे जीवन में कभी सफलता प्राप्त कर पाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको पितृपक्ष में किए जाने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने वाले हैं। इस उपाय को करने से महालक्ष्मी और भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है। बिगड़े कार्य बनने लगते हैं। साथ ही साथ पितरों का भी आशीर्वाद मिलता है। पितरों के आशीर्वाद से घर में सुख समृद्धि चली आती है, खुशहाली और शांति बनी रहती है। इसके साथ ही परिवार के सभी सदस्यों को हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है और जीवन के सभी कष्टों और दोषों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, वैसे तो ये उपाय पितृपक्ष में रोजाना करने चाहिए क्योंकि ये 16 दिन पितरों को समर्पित होते हैं, लेकिन अगर रोजाना ना कर सकें तो पितृपक्ष की पूर्णिमा, पितृपक्ष की अमावस्या और पितृपक्ष की एकादशी के साथ ही आपके पितरों की जो मृत्यु तिथि है उस दिन आप इस उपाय को अवश्य ही करें और पितृपक्ष की अमावस्या पर भी अवश्य ही करें। ये उपाय आपको संध्या काल या रात्रि के समय करना है। इस उपाय को सुबह या दोपहर के समय ना करें। उपाय को करने के लिए आप अच्छे से मुंह हाथ पैर धोकर साफ हो जाएं और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक दिया तैयार करें। दिए में एक रुई की बाती लगाएं और शुद्ध घी भरें। शुद्ध घी अगर ना हो तो इस दिए में आप सरसों का तेल भरें और इस दिए में आप थोड़े से काले तिल अवश्य डालें। इस उपाय को करने के लिए आप मिट्टी का, पीतल का या आटे का कैसा भी दिया ले सकते हैं। अगर आप आटे का दिया ले रहे हैं तो ध्यान रहे आटा साफ होना चाहिए, आटे में नमक भी नहीं होना चाहिए। दिया बनाने के बाद अब आप अपने घर के दक्षिण कोने को साफ करें। अगर आपके घर के दक्षिण कोने में स्टोर रूम है या बाथरूम वगैरह बना है या खाली स्थान नहीं है तो आप अपने रसोई घर के सबसे दक्षिण कोने को साफ करें। अगर रसोई घर में भी ऐसा साफ स्थान नहीं है तो आप अपने किसी भी कमरे के दक्षिण कोने को साफ करके वहां पर इस दिए को रखें। अगर किसी कमरे में भी ऐसी जगह नहीं है तो आप अपने मंदिर के पास साफ स्थान पर इस दिए को रखें। लेकिन ध्यान रहे, दिए को आपको ऐसे रखना है कि दिए की जो बाती है यानी जो लौ है वो दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए, यानी कि दिए का मुख आपको दक्षिण दिशा की तरफ रखना है। और ये भी ध्यान रहे कि दिए को सीधे जमीन पर ना रखें, दिए के नीचे कोई कपड़ा बिछा दें या कोई कटोरी प्लेट रख दें या फिर थोड़े से साबुत चावल रख दें, लेकिन सीधे जमीन पर दिया ना रखें। दोस्तों, सीधे जमीन पर रखा हुआ दिया अपूर्ण माना जाता है। दिया जलाने के बाद सबसे पहले आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, फिर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। इसके बाद पितृदेव को प्रणाम करें।
भगवान से अपने पितरों की आत्मा की शांति और मुक्ति की प्रार्थना करें। इसके बाद पितरों से पितृदोष से मुक्ति की प्रार्थना करें। इसके बाद आप भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 11 बार जाप करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप पितृदेव का इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम पितरो नमः। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। आप किसी भी माला पर जिस पर आप मंत्र जाप करते हैं उस पर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर उंगलियों पर गिनकर या माचिस की तीली पर या मिश्री के दाने पर गिनकर भी आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। दोस्तों ध्यान रहे, इस मंत्र का जाप आपको दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके करना है। शास्त्रों में बताया गया है कि पितृलोक दक्षिण दिशा में है। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा होती है। इस दिशा में पितरों का वास होता है। श्राद्ध पक्ष में दक्षिण दिशा में इस प्रकार दिया जलाने से और मंत्र का जाप करने से पितृदेव की असीम कृपा प्राप्त होती है और पितृदोष पितरों आशीर्वाद में बदल जाता है। मंत्र का जाप करने के बाद आप अपने पितरों और अपने पूर्वजों को प्रणाम करें और सभी कष्ट दुख दरिद्रता को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों इस उपाय को करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। इस उपाय को करते समय स्वच्छता और पवित्रता का विशेष ध्यान रखें। महिलाएं मासिक धर्म के दौरान इस उपाय को ना करें। इस उपाय को जरूरी नहीं है कि परिवार का एक ही सदस्य रोजाना करे, इसे परिवार में कोई भी कर सकता है। और ये भी जरूरी नहीं है कि घर के पुरुष या लड़के ही इस उपाय को करें। इस उपाय को घर की बेटियां और बहुएं भी कर सकती हैं। दोस्तों इसके साथ साथ इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पितृपक्ष में आप किसी भी प्रकार की तामसिक चीजों का सेवन न करें। पितृपक्ष में प्याज, लहसुन, मीट, अंडा, तंबाकू, सिगरेट, शराब आदि का सेवन भूल कर भी न करें। और ये दिया आप अपने घर पर ही जलाएं। अगर आप किसी और के घर पर गए हुए हैं तो किसी और के घर पर यह दिया अपने पितरों के नाम से ना जलाएं। ये उपाय आपको अपने ही घर पर करना है। पितृपक्ष के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इस दौरान कोई वाहन या नया सामान ना खरीदें, यहां तक कि अपने लिए नए कपड़े भी ना खरीदें। आप कपड़ों का दान कर सकते हैं, लेकिन अपने लिए कोई भी नया कपड़ा ना खरीदें। दोस्तों रोजाना की जरूरत के अलावा कोई भी नया सामान पितृपक्ष में नहीं खरीदना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान नाखून नहीं काटना चाहिए, बाल नहीं काटना चाहिए, दाढ़ी मूछ भी नहीं बनाना चाहिए। पितृपक्ष में गायों, ब्राह्मणों और कुत्ते, चींटियां, बिल्लियां आदि को भोजन अवश्य कराना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान कोई भी सौंदर्य प्रसाधना की चीज लगाने से बचें। पितृपक्ष के दौरान लड़ाई झगड़े ना करें, प्रेम से रहें, किसी की निंदा ना करें, किसी की चुगली आदि ना करें। दोस्तों पितृपक्ष के दौरान इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें।
अगर आपने दिया चावलों पर रखकर जलाया है तो अगले ही दिन सुबह उठकर आप उन चावलों को पक्षियों को डाल दें। अगर आपने आटे के दिए का इस्तेमाल किया है तो उस दिए को भी आप पक्षियों को खिला दें। और अगर मिट्टी या पीतल का दिया इस्तेमाल किया है तो आप उस दिए को दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में लिखे ओम नमः शिवाय। तो दोस्तों धन्यवाद।